नेक्स्ट जो आपका था वो था polybuta one three diene, poly buta one three diene. देखो ब्यूट, ब्यूट मतलब चार कार्बन, फर्स्ट पोजीशन पे और थर्ड पोजीशन पे डबल बॉन्ड, कंडीशन सेटिस्फाई कर लेते हैं। ये जब टूटता है डबल बॉन्ड, यहाँ एक सिंगल बॉन्ड आ जाएगा, ये एक आ जाएगा और polymer बन जाएगा आपका इस तरीके से, C H two single bond C H. अब इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड, क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया है। Single bond C H two N number of times, note कर लीजिए। Poly buta one three diene. इसी तरीके से एक और आ जाता है आपका P V C, poly vinyl chloride. Vinyl chloride ये होता है बेटा, ये विनाइल क्लोराइड। बॉन्ड टूटता है, एक इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा, एक इधर जाएगा, सिंगल बॉन्ड बन जाएगा, एन नंबर ऑफ टाइम्स बन गया पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड। सारी मोनोमर यूनिट एक जैसी हैं, इसीलिए इसे कहेंगे एडिशन। देखो डबल बॉन्ड थी, सिंपल मोनोमर यूनिट ऐड हो रही हैं, ऐसी ऐसी दो मोनोमर यूनिट ऐड होंगी तो यहाँ पर C H two, C H, C L ऐसे आता जाएगा, जुड़ती जाएंगी, लंबी चेन बन जाएगी। तो ये डैश जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है चेन बहुत लंबी है। ये आपका बन गया पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड, एक होमोपॉलीमर का एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं कोपोलीमर के एग्जाम्पल, जिसमें दो मोनोमर यूनिट जुड़े। एडिशन में हम बात करेंगे एडिशन कोपोलीमर के एग्जाम्पल, जैसे कि आपने ले लिया ब्यूना एस। ब्यूना एस क्या है, ब्यूटा वन थ्री डाइइन और स्टायरीन को जोड़ करके बनता है आपका ब्यूना एस। जैसे कि ब्यूटा वन थ्री डाइइन आपका ड्रॉ कर लेते हैं, और स्टायरीन आपका ये हो गया C H two double bond C H single bond, ये हो गया आपका स्टायरीन। ये हो गया ब्यूटा वन थ्री डाई इन। बेटा बॉन्ड टूटेगा यहाँ से, ये क्या बना लेगा, डबल बॉन्ड, एक इलेक्ट्रॉन इधर आ गया, एक इलेक्ट्रॉन इधर आ गया, इसी तरीके से ये बॉन्ड टूटेगा, इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, बॉन्ड, लॉन्ग चेन बन जाएगी इस तरीके से। जोड़ दो simply, C H two single bond C H double bond C H C H two, फिर ये वाला C H two single bond C H और बेंजीन की रिंग और लॉन्ग चेन। ये रिपीट होती रहेंगी, जैसे ये एक ये यूनिट थी, फिर स्टायरीन आ गया, अब फिर दोबारा से पॉलीब्यूटा वन थ्री डाइइन आएगा, ये कंटिन्यू रहेगी। ये है आपका ब्यूना एस, ब्यूना एस यूज़ सुन लीजिए, बबल गम में यूज़ होता है आपका ब्यूना एस। जो खास खास यूज़ होंगे वो मैं आपको साथ के साथ बता दूंगी। ये आपका एग्जाम्पल हो गया एडिशन कोपोलीमर का एग्जाम्पल, जिसमें मोनोमर यूनिट आपस में जुड़ती हैं, दो डिफरेंट मोनोमर यूनिट जुड़ती हैं, एडिशन कोपोलीमर। नेक्स्ट आपका अभी बहुत सारे एग्जाम्पल आप पढ़ेंगे आगे। नेक्स्ट अब हम करते हैं कंडेंसेशन polymer. ये भी दो टाइप का होता है, कंडेंसेशन होमोपॉलीमर या कंडेंसेशन कोपोलीमर। सबसे पहले हम बात करते हैं कंडेंसेशन कोपोलीमर की, जिसमें मोनोमर यूनिट कंडेंस हो, साथ में कुछ निकल जाए। जैसे कि थोड़ी देर पहले बताया था मैंने आपको nylon six six, hexamethylene diamine है बेटा, N H two N H two, hexamethylene diamine और adipic acid C O O H जोड़ो यहाँ से तो ओ एच, ये एच निकल जाएगा वाटर मॉलिक्यूल, इसी तरीके से ये एच और इधर से ओ एच, कंटिन्यू ये चलता रहेगा, लंबी चेन बन जाएगी polymer की। एन एच सी, ये सी ओ एन एच बॉन्ड है, amide bond, C H two चार, C O N number of times, ये बन गया आपका नायलॉन सिक्स सिक्स। तो इस तरीके से बेटा ये हो गई आपकी नायलॉन सिक्स सिक्स की polymer यूनिट, ठीक है। दोनों मोनोमर यूनिट डिफरेंट है, इसीलिए इसको कोपोलीमर कहेंगे, और कंडेंस हो रही हैं, वाटर मॉलिक्यूल भी निकल रहा है, इसलिए कंडेंसेशन कोपोलीमर का ये एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आ जाता है इसी में नायलॉन सिक्स टेन। देखो क्या फ़र्क है, यहाँ सिक्स टेन है ये, तो चार पाँच और छः कार्बन थे, अब यहाँ पर मुझे टेन करने हैं तो इसे एट कर दो।
एट तो ये हो गया, नाइन और टेन। तो अब इधर भी कितना हो जाएगा? एट, और ये हो गया नाइलॉन सिक्स टेन। अब ये है आपका सिबेसिक एसिड, वो पहले था एडिपिक एसिड, अब है सिबेसिक एसिड और hexa methylene di amine, hexa methylene di amine. ये भी एक कंडेंसेशन कोपोलीमर का एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट इसी तरीके से एक और देख सकते हो आप, बहुत सारे देख सकते हो। टेरिलीन, टेरिलीन कंडेंसेशन polymer होता है ethylene glycol and terephthalic acid का, टेरीथैलिक एसिड का। इथाइलिन ग्लाइकोल क्या होता है बेटा? Ethane one two di ol. और टेरीथैलिक एसिड ये होता है बेंजीन पे आपका C O O H group. Condense कर दो इसको, यहाँ से ओ एच या यहाँ से आपका एच और यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच जोड़ दो, O C H two C H two, एक ओ ये हो गया, एक ये हो गया सी, ठीक है। एक्चुअल में तो ये ऐसे है सी डबल बॉन्ड ओ, क्योंकि ये डबल बी बॉन्डेड ओ होता है, C double bond O, N number of times. ये आपका, ये था आपका इथाइलिन ग्लाइकोल, ये था टेरीथैलिक एसिड और इकट्ठा बन गया टेरीलीन, ठीक है। इसी तरीके से आपका एक और भी आ जाता है टेरिलीन का, पहले एक और नाम बता देते हैं आपका। टेरिलीन का दूसरा नाम है डेक्रोन, ठीक है। ये भी एक एग्जाम्पल हो गया कंडेंसेशन कोपोलीमर का एग्जाम्पल। अब हम कंडेंसेशन होमोपॉलीमर की बात करें तो एक एग्जाम्पल पहले कराती हूँ। अभी इसके ऐसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, वो साथ के साथ आगे बाद में करेंगे, रिपीट होंगे, वहाँ करेंगे। फिलहाल हम करते हैं कंडेंसेशन होमोपॉलीमर का एक एग्जाम्पल, वो है नायलॉन सिक्स। देखते हैं नायलॉन सिक्स। आपने लिया साइक्लोहेक्सेन, ये क्या है साइक्लोहेक्सेन, इसकी ऑक्सीडेशन करा दी आपने, क्या बन गया साइक्लोहेक्सेनोन।
हेक्सेनोन। इसका आपने N H two O H के साथ रिएक्शन कराया, एच टू और ओ वाटर निकल जाएगा और ये बनेगा double bond N O H. इसे बोलेंगे cyclohexanone hexane oxime, hexanone oxime. अब इसके ऊपर हम कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ इसका रिएक्शन कराओ तो it undergo rearrangement, और इस रीअरेंजमेंट को बोलते हैं बैकमैन रीअरेंजमेंट। याद करने का तरीका बताती हूँ। ये जो नाइट्रोजन है ये रिंग के अंदर चला जाएगा बेटा, और ये जो ऑक्सीजन है डबल बॉन्ड ओ बना लेगा। अब छः कार्बन तो ये थे, नाइट्रोजन रिंग में गया तो सेवन मेंबर की रिंग बन गई। एक दो तीन चार पाँच छः, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। सेवन मेंबर की रिंग है, एक दो तीन चार पाँच छः और सातवां ये सेवन मेंबर की रिंग, इसे बोलते हैं कैप्रोलैक्टम। इसे क्या बोलेंगे? कैप्रोलैक्टम। ये एक आपसे कोई पूछे नायलॉन सिक्स की मोनोमर यूनिट क्या है तो आप बताएँगे caprolactam. Monomer unit of nylon six है ये। अभी नायलॉन सिक्स बना नहीं है, बनेगा। अब आप इसमें क्या करोगे, इसको ब्रेक डाउन करना है। यदि मैं इसको ब्रेक डाउन करूँगी तो ये यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, ये बनेगा एन एच, ये, ये आपका हो गया सी एच टू, ये C H two, C H two third वाला, फोर्थ वाला सी एच टू, फिफ्थ वाला सी एच टू, सिक्स्थ में क्या आ गया सी ओ, आपका ये आ गया सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। इसमें यदि मैं वाटर की एडिशन करती हूँ तब टूटता है ये। वाटर की एडिशन यदि आप करोगे तो आपका वाटर का जो एच टू है वो तो इस जाएगा एन एच के पास में, ये बन जाएगा एन एच थ्री पॉजिटिव और ये ऑक्सीजन के पास चला जाएगा। इस तरीके से जाएगा वाटर डालने के बाद में। अब इसको हमने क्या करना है, ये एक ज्विटर आयन बन गया बेटा, क्या बन गया, ज्विटर आयन। इसमें से वाटर मॉलिक्यूल निकालना है, एच टू यहाँ से जाएगा, ओ यहाँ से जाएगा, लंबी सी चेन बन जाएगी मोनोमर यूनिट की, एक दो तीन चार पाँच, C O N number of times. Total पाँच और एक छः कार्बन है, इसीलिए इसको नाम दे देंगे नायलॉन सिक्स। एक बार फिर देखते हैं इसको। साइक्लोहेक्सेन की ऑक्सीडेशन कराई, साइक्लोहेक्सेनोन बन गया, N H two O H के साथ कराया, एन ओ एच जुड़ गया यहाँ पर। कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में बैकमैन रीअरेंजमेंट करी, ठीक है, तो होगा ये एन है वो रिंग के अंदर चला जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन बन जाएगा। इसको बोलते हैं कैप्रोलैक्टम। ये मोनोमर यूनिट है नायलॉन सिक्स की। अब वाटर की एडिशन करोगे तो यहाँ पर तो एच टू जाएगा, ये हो गया एन एच थ्री पॉजिटिव, और ये ऑक्सीजन इसके पास गया, ये हो गया सी ओ ओ नेगेटिव, ठीक है। अब इसमें से इस ज्विटर में से आप निकालिए वाटर का मॉलिक्यूल, एच टू और ऑक्सीजन निकाल लिया, बच गया ये, इसको कहेंगे नायलॉन सिक्स, ठीक है बेटा। ये आपकी मोनोमर यूनिट है कैप्रोलैक्टम इसकी, और ये एक होमोपॉलीमर का एग्जाम्पल है, लेकिन वाटर निकल रहा है इसीलिए इसे कहेंगे कंडेंसेशन होमोपॉलीमर। यहाँ पर आपकी ख़त्म हो जाती है मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन ख़त्म। नेक्स्ट आती है आपकी fourth classification, that is on the basis of molecular force of attraction. On the basis of molecular force of attraction के आधार पर चार टाइप के होंगे। सबसे पहले आपका आ जाएगा इलास्टोमर्स, सेकंड आएगा फाइबर्स, इसकी टाइप बता रही हूँ बेटा, फाइबर्स। चौथा थर्ड आ जाएगा आपका थर्मोप्लास्टिक, चौथा आ जाएगा थर्मोसेटिंग। सबसे पहले बात करते हैं इलास्टोमर्स की। इलास्टोमर्स हैं, इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीकेस्ट होते हैं, वीकेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, सबसे वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होते हैं इनमें, ठीक है। रैंडमली कॉइल्ड होते हैं, रैंडमली कॉइल्ड जैसे रबर होता है ना बेटा वैसे, ठीक है। और आप इनको दे कैन बी स्ट्रेच्ड, यानी कि इलास्टिक होते हैं ये, दे कैन बी स्ट्रेच्ड, आप इनको स्ट्रेच्ड कर सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल आप दे सकते हो, ब्यूना एस वल्कनाइज्ड रबर, इसके एग्जाम्पल है। स्टायरीन ठीक है, नियोप्रीन, ये सब एग्जाम्पल हैं, सारे पढ़ेंगे बारी बारी से हम इलास्टोमर्स। ठीक है, और सेकंड टाइप आ जाती है आपकी फाइबर्स। फाइबर्स वो होंगे जिनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है स्ट्रॉन्गेस्ट होंगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है स्ट्रॉन्गेस्ट हो, उन्हें क्या कहेंगे? फाइबर्स। और इनमें होती है hydrogen bonding, have hydrogen bonding या dipole dipole interaction. Different type of interactions आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी थी, पोलर मॉलिक्यूल्स में होती है डायपोल डायपोल इंट्रैक्शंस। ठीक है, ये उनमें पाए जाते हैं जिसमें कार्बन डबल बॉन्ड ओ हो या कार्बन ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन हो। ठीक है, इनमें पाई जाती है। इनकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, high tensile strength, least elasticity, ये इतने इलास्टिक नहीं होते, खिंचते नहीं है, टूटते तो नहीं है ये, ये तो श्योर है, लेकिन इतने खिंचते भी नहीं है। हाई मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है, ये होंगे आपके इलास्टोमर्स। नेक्स्ट आपका आ जाता है बेटा, नेक्स्ट बाकी जो आपके दो और बचते हैं, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग और मैकेनिज्म के आधार पर क्लासिफिकेशन, ये हम अपनी नेक्स्ट क्लासेस में बाद में करेंगे। Thank you very much.